लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए महाराष्टर में जिस प्रकार की घटनाएं हो रही है चाहे पैसे की उगाही की घटना हो या ट्रांसफर्स का रैकेट हो यह सारी घटनाए दुखदाई है आश्चरे चकेत और अचम्भित करने वाली इस प्रकार की यह सारी घटनाए महाराष्टर में हो रही है किन्तु इसमें सबसे आश्चरे की बात अगर कोई है तो वो है मुख्यमंत्री जी का मौन इतनी सारी घटनाएं होने के बावजूद महाराष्ट के मुख्यमंत्री जी ने उसके उपर एक बयान भी नहीं दिया पवार साहब ने दो प्रेसली किन्तु जो मंत्री है उनको केवल बचाने का प्रयास पवार साहब ने किया पवार साहब ने का कि मूल गटना की और देखे मूल गटना तो देखने ही पड़ेगी पर मूल गटना के आडए आप भरष्टा-चार को नहीं चिपा सकते हुआ वो घटना जितनी महत्वकी है उतनी ये भी घटना महत्वकी है हाई हम जरूर मानते है कि जो मूल घटना है उसका तो परदाफाश होना ही चाहिए और उसके साथ-साथ उसको आड़ में लेकर आप ये जो हपता वसूली की घटना है ट्रांसफर्स का रैकेट है इसको आप रोक नहीं सकते उसकी भी जाच होनी चाहिए और इस सरकार में कहीं पर भी नईतिकता नहीं दिखाई पड़ती क्योंकि इतना बला रैकेट बहार आने के बाद जिनोंने बहार लाया उन पर तो कारवाई की गई लेकिन जिनोंने रैकेट किया उनके ओपर कोई कारवाई नहीं है और कारवाई की बाद भी नहीं है उसके ओपर हम कोई कारवाई करेंगे इस प्रकार की चर्चा भी नहीं है और इस महावसूली सरकार में कॉंग्रेस पार्टी का क्या अस्तित्व है हमको तो समझ में नहीं आता पर ये ध्यान में आता है कि शायद ये जो हपता वसूली हो रही है इसमें बड़ा हिस्सा उनको भी शायद मिल रहा होगा इसलिए वो मौन है तो कुछ कह नहीं रहे है और इसलिए मुनको भी पूछना चाहते है कि आप भी बता दीजिए कि आपकी जितनी सक्ता में हिस्सेदारी कि उतनी हपते में हिस्सेदारी है खुल मिलाकर इस सरकार ने पूरी तरीके से नेतिकता को छोड़ दिया है लोक तंत्र को छोड़ दिया है और मनमानी हम सरकार चलाएंगे हपता भी वसूल करेंगे ट्रांसफर का रैकेट भी करेंगे और यह सारी चीज़े होते हुए कोरोना की ओर तो इस सरकार का ध्यानी नहीं है जिस प्रकार से कोरोना की case महाराश्र में बढ़ रही है देश का epicenter कोरोना बनाए और मैं समझ नहीं पाता कि महाराश्र में इतना कोरोना क्यों बढ़ रहा है became सरकार Department करती है क्या सरकार दे इसके उपाय किया है मुझे लगता है यह भाशन देने की बात नहीं है, एक्ट करने की बात है और इसलिए राज्यपाल जी को हमने यह कहा है हमारे सुधिरभव मुनगंटिवार जी ने सव घटना है राज्यपाल जी के ध्यान में लाकर दिये कि जिसमें सरकार ने सव घटनिक जिम्मेवारी का पालन नहीं किया है और राज्यपाल जी से हमने इतनी ही मांग की है कि चूकी मुख्य मंत्री भी बोलते नहीं है सरकार भी ठीक चल नहीं रही है ऐसे समय कम से कम मुख्य मंत्री जी को आप इसके उपर रिपोर्ट मांगे राज्य पाल जी को अधिकार है कि आपने हप्ता वसूली पर क्या एक्षन लिया आपने ट्रांसपर रैकेट पर क्या एक्षन लिया कोरोना के उपर आपने क्या एक्षन लिया ये सारा रिपोर्ट ये मांगा जाए इस प्रकार का निवेदन हमने माननिय राज्यपाल जी को दिया है कि ये जो रिपोर्ट कि इंद्रिय ग्रह सेचिव जी को दी गई है ये छोटा फटाका है या बड़ा बम है ये तो जल्दी सामने आएगा लेकिन जो कहते हैं कि ये छोटा सा फटाका है ये उनको पूछना चाहता हूँ अगर ये बहुत छोटी बात थी तो 25 अगस्ट 2020 से आपने इसको छूपा कर क्यों रखा वो कौन लोग है जिनके उपर इसके माध्यम से सीरी उंगलिया उठती है वो कौन लोग है जो कनवर्सेशन में आते हैं वो कौन लोग है जिन तक माल पहुचता है वो कौन लोग है जो इसका कोडिनेशन करते हैं ये सारी चीज़े बाहर आएगी इसलिए तो आपने इसको छुपा कर रखा अब ये केंद्रिय ग्रह मंत्राले तक पहुचा है जल्दी ध्यान में आएगा इसके पीछे क्या है और आप लोग को खबर नहीं होती तो आप उनके तक पहुच जाते हैं और वो को इतने बड़े नेता तो नहीं है कि उनके हर सवाल का मैं जवाब दू को इतने बड़े नेता नहीं है राज्यपाल सववजानिक प्रमुख है अम उन तक जाते देखो ऐसा है ना अगर हम चले जाए तो बीजेपी के नेता और आप कमर से जुखकर उनको जब प्रणाम करते तो वो किसके नेता होते यह मुख्यमंत्री यह प्रमुख है उन्होंने बातचीत करनी चाहिए लेकिन वो जानते कि इस पर बात करना उनके लिए कठिन है और अगर इस पर वो बात करेंगे तो कही ने कई जाच करनी पड़ेगी जाच के आदेश देने पड़ेंगे चो वो देना नहीं चाहते अप अपनी सरकार को भचाने के लिए, खट्ल को भचाने के लिए यह सारा मामला चल रहा है और इसलिए मुझे लगता है कि इस अंजराऊ थो को अधिकृत व्यक्ति नहीं है, उनकी बात को सरकार की बात तो नहीं माना जा सकता, वो कोई सरकारी थोड़ी है और इसलिए सरकार के और से कौन बोल रहा है कि कोई अधिकारी अगर सच कहे तो बीजेपी का एजन्ट और हप्ता वसूल करके दे तो कैशी उसे न का एजन्ट जो बून से गई वो हौच से नहीं आती इस प्रकार की चीजे पहले करने के आवशकता थी जब यह धान में आ रहा था कि इतने बड़े पैमाने पर लोग हप्ता वसूली में लिपता है उस समय करना चाहिए था लेकिन मैं आसा मानता हूँ एड्मिनिस्टेटिव बाब है और इसलिए इसके उपर मुझे कोई कमेंड नहीं करना कि मुझे ऐसा लगता है कि इसके बाद अगर सुधार हुआ तो मिसका स्वागत करें इस मामले में इस फायर भी दर्ज हुआ तो मैं उसकी परवाह नहीं करता मैंने महाराष्ट के हित के लिए ये काम किया है जो एक प कॉगनीजेबल अफेंस हुआ था और उस कॉगणीजेबल अफेंस को छुपाने का काम इस सरकार ने किया था मैं उसको अगर मैंने उज्यागर किया है और महाराष्ट की प्रतिष्टा को बचाने का काम किया ये अगर गुना है तो इसे चार गुना मैं और करूँगा और मैं कैसे सही हूँ ये मैं नायले में जक्र बताओं मैं बहुत स्पष्ट रूप से दिखता है कि ये तीनों जानते थे इस प्रकार की हपता खोरी हो रही है ये तीनों पार्टियों को पता है कि इसमें का सत्य बाहर आया तो तीनों का चेहरा खुला हो जाएगा इसलिए वो उसको बैक उनको बैक कर रहे है